हलो दोस्तों स्वागा थे आपका अपने सी यूट्यूब चैनल मैक सारिमो के तो दिखिए हमने स्टार्ट क्या था था यह चैप्टर नमर से वन प्रोबैबिटी दिस्ट्रिबिशन ऑफ मैथ 2 का हम लोग ने चैप्टर नमर से स्टार्ट है उसमें हम लोग ने एक सरसाइज पर नहीं पूरे फिनिश के थे फिर हम लोगोंने से वन पॉंट तू पर गए तो अगर आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब किजिए और वेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडिए आपको जल सल मिलते रहे और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूल नमर फोर में भी दो कोशेंट यह आपको जितने कोशिंट मिंदें सब के अंदर सबकोश्ण होने वाले किसी में दो किसी में तीन तो उसके लग विल्कुल भी टेंशन लेना नहीं बस क्या करना आपको अराम से करके आना चाहिए बस क्या करना इसमें यह जो चैप्टर अब है आपको चार मार्स ही मिलने वाले हैं सिर्फ क्या करना है इंटिग्रेट करके लिमिट लगा दो इसका मतलब क्या होता है कि जो फंशन क्या है पर यह होता है यह अपर लिमिट ओके यह ध्यान रगना इस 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 लोबर लिमिट आइंड इस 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 अपर लिमिट बस इतने ही काम करना है तो चलो स्टार्ट करते हैं solution दे दिया question है पूर आपका तो सबसे पहरे लिखना पड़ेगा given function given function f of x is क्या है pdf यह दिया हुआ है okay जब pdf यह दिया है submission of submission ही लिए यहां पर integration लिए integration of limit कहां से कहां तक दिया है देख लो function दिया आपका kx दिया है for limit दिया है कहां से 0 से लिए कहां तक 2 तक दिया ओके तो 2 असा बड़ा बना लगते है limit 0 to 2 यहां पोज़ागा f of x dx कितना होता है आपका 1 होता है क्यों जब भी कोई function pdf है उसका जो पूरे का integration करना भी कितना होता है तो यह हमने बता दिया अब इसको क्ता करना है अब इसको यहां पर स्वाल करते हैं को k का value नहीं करना है तो इंटिग्रेशन 0 to 1 f of x क्या जाएगा आपका kx आजएगा यहां पर लिमिट लिखेंगे तो भी चलेगा हां यह हो गया फिर इसकोट क्या करना ध्यांत निके f of x का value क्या है kx है kx यहां पो जाएगा आपका dx इस इकल टू 1 हां आपका क्या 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 करते है बाहर ले लेते हैं के बाहर आगया यहां पर क्या हो गया आपका 0 to 0 to 2 यहां 0 to 2 है 1 नहीं है यहां पर 2 है 0 to 2 x dx is equal to 1 अभी x का इंटिग्रेशन कितना होता है एक्स का इंटिग्रेशन होता है एक्स इसक्वार अपॉन में 2 तो जाएगा k इंटू x स्क्वार अपॉन में 2 पूरे का 0 से 2 is equal to 1 अब देखो यहां पुजाएगा इंटू तो 2 का इसक्वार कितना हो जाएगा न मायनस 0 का इसक्वार यह हो गया आप यहीं पर मिलेख देखो क्या बढ़ेगी के वाइता हूं तो एज़रे रहने वाला है इंटू 2 पॉर इसक्वार 4 is equal to 1 यहां पूंकि 0 का इसक्वार टो जिखो जाए आपका पाए, that is, 1 by 2, तो first count हमारा हो गया, हमको क्या वाला था, क्या find करने है पहला क्या हो गया, now, now, हमको क्या वाला, also क्या find करने हो गया, also, पी एप 1 by 4 Less than X से और Less than 3 by 2 से यह दिया है यह limit यहां आपको जो function रहेगा यह ही रहने वाला है यह limit बस change होगा और यह differentiation के सेम होगा यह सेम होगा, यहां तक सेम होगा सिर्फ और से लिमिट change होगा चलो करते हैं integration 1 by 4 से लेके 3 by 2 यहाँ पूज़ागा आपका f of x dx is equal to integration one by four से लेके three by two f of x का value का आपका kx है kx यहाँ पूज़ागा dx ओके अब क्या करना है k constant बाहर आज़ागा तो k बाहर आज़ागा integration one by four two three by two यहाँ पूज़ागा इसको इंटेग्रेट करते हैं के तो बाहर रहने वाला है अंदर हो जाएगा x का square अपन में two यहाँ पूज़ागा one by four से लेके three by two okay यहाँ लिमिट लगा दिया one by four से three by two आप देखे one by two constant बाहर तो यहाँ के बाई two हो जाएगा और क्या तो लिमिट लगा तो यह पहला nine अपन में two का square four minus one का square one four का square sixty यह हो गया देखे मैंने क्या यह अपर लिमिट का square minus lower limit का square अब इसको क्या करना है यहाँ पर equal to sign यहाँ सब जेगा हाँ यहाँ यहाँ पर ky2 तो as it is रखो आप यहाँ पर क्या हो जाएगा ध्यान देखे कि यह तो प्रॉस मैंटिप्लिकेशन कीजिए यह तो डिनोटर को सेम करते हैं देखे फोर से मल्टिप्ला करो फोर से डिवाइड करो क्या होता है डिनोमेंटर के मुझ जाएगो फोर फोर जाए उपर को जाए नाइन फोर जा हैं थिए 16-1 ब्रेकेट-धे लिए फिर यहां पर का जाए आपको ओन बाइटू है इन टू के का वैल्ले के कले पास कितना है यहां पर देना है यह पर सक्षेन नंबर 1 वन बाइटाइट यहां पर लेंटामना के ला इस थू कि थाए इन इस हैं हैं विए तो यहां पर हुआ chi 34 64 यह आपका क्या है this means कि दिखते हैं हम प्रोबेटी बेदेंसिंटी Só क fraction रहता है तो इंटीबरेशन है कि यह दिखते है यह है कि ये थोला से नहीं चेले कहां यह वाला है कि यह आपकर यहां पर यह लिमिन यह दिया हुआ है तो यह होता है जब भी function PDF है तो हमारे क्या होता है integration F of X, D is equal to 1 होता है तो हमने क्या क्या function यहां पे रखा इसको दिवाइड कर लिजिए अधर वास अब इसको ऐसी छोस देगे यह होने के बाद क्या करना है अब हमको एक और question मुला also find this मतलब इस लिमिट है बाकिस सब सेम काम करना है तो देखिए हमने क्या-क्या यहाँ पर limit change कर दिया है one by four से लेकर three by two और f of x डेक्स से बें function kx यहाँ पर लिमिट रखा फिर लोगर लिमिट रखा उसको सौल के तो हमारा अंसर आगे इस तरीके से करना है यहाँ पर question number four का first rule क्या होगा है आप सब्सक्राइब करते हैं next question हाई दोस्तों आप solve करते हैं that is question number four का second question देखिए सेम बोला है find k if function is pdf of random variable of x क्रिश्मा function क्या दिया है f of x is equal to kx into one minus x और इसको जो लिमिट दिया देखिए four कि लिमिट क्या दिया इसका जिरो से जिरो से greater है और वन से छोटा है चीए तरह आप लिए फूर यह हो गया अदर्वास जिरो दिया एक तो फिर उसके लिए हमको find क्या करना पहले है क्या करना पहला काम दूसरा क्या है फी ओफ one by four less than x से और x less than one by two से तुर एक और सी find करना है फी ओफ x किस्ते लेज़ने one by two से less than ओके यहां पर हमको तीन question find करना है ओके चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमको क्या find करने के तो k find करने के लिए जो function हो लिख लेते हैं तो function हमार क्या है f of x is equal to kx bracket में one minus x इसमें काम करते k को बाहर रखते x से अंदर multiply करते तो x हो जाएगा minus x into x x का square यह आपका function हो गया ओके और हमको बोलके जो given function क्या है f of x क्या पीडिया के लिखे therefore function f of x function f of x is क्या है pdf यह क्या है given है जब function f of x pdf तो क्या होता है आपका limit क्या दिया है 0 से 1 तक दिया है 0 to 1 f of x dx इगल तो कितना होता है 1 होता है जब function pdf है तो यह होता है हमारा तो अब यहाँ पर क्या करेंगे यहाँ पर रिखे 0 to 1 f of x का value क्या है k x minus x is square यहाँ पो जागा dx is equal to 1 अब क्या करना है k दिखे constant बाहर ले लेंगे k बाहर आगा integration 0 to 1 इसको separate integrate करो इसको separate integrate करो तो यहीं पर रख दोता हूं मैं x dx minus integration 0 to 1 x square dx is equal to 1 आप चाहो तो दोनों को साथ में integrate कर सकते हो आपको पर डिपेंड करता है या तो दोनों को अलग अलग मैं अलग अलग इसलिए कर रहा हूं ताकि जब उसको जो लिमिट रखे न तो उसको simplify करने में आपको थोड़ी भी दिक्कत नहीं होना चीए कठना ही नहीं होने चीए परिशान ही नहीं होने चीए क्योंकि कभी बच्ची का होता है प्लस मैंनस में गड़ बढ़ा देते हैं साथ में रहता है इसके लिए मैं साथ में कर रहा हूं यह यह बड़ा सा प्रतूकि देगा क्यों कि यहाँ पे मैंने क्या है एक्सतों बाहर रएगा पूरे सबके बाध्य का होता है एकसी स्क्वार्ड में टू होता है माइनस इसका इंटीजरिशन कितना होता है यह थीमें फिर ठीश से ब क्या हमारा लिमिट फ्रल माइन इस ओकलट टू वalayх लोगे तो 0 हो जाजएगा अब यहां पर क्या जाएगा ध्यान से देखिए के को तो बाहरे रखता हूं मैं अब यहां पर क्रॉस मुल्टिप्लेक्स थ्री बन जा थ्री टू बन जा माइनस टू अपोन में तू थ्री जा 6 इस इकल टू हो जाएगा 1 तो के इन्टू देखें यहां पर लिख देखें तो मैं इसको equation number y क्योंकि हम इसको क्या करने वाले है बाद में यूज़ करने वाले यह हो गया है अब also find क्या करने वह ला है now P of 1 by 4 से बड़ा है एक्स और 1 by 2 से लेस देखें तो बस काम तो यही रहेगा बस है करना limit आपको चेंज करने तो चलो कर देते हैं integration 1 by 4 1 by 4 to 1 by 2 f of x dx is equal to integration 1 by 4 1 by 2 यहाँ पर function क्या आपका function है k x minus x square यहाँ पो जाएगा dx अब इसको क्या करते हैं k को constant बाहर लेते हैं तो k constant बाहर आ गया यहाँ पर equal to us है ना फिर यहाँ पर 1 by 4 रहेगा यहाँ पर 1 by 2 यहाँ पो जाएगा x इसको differentiate क्या लग से फिर minus integration 1 by 4 और 1 by 2 यहाँ पो जाएगा x square यहाँ पर dx ओके दोनों क्या क्या मैंने separately integrate क्या है यह को बाहर रखो क्यों क्योंकि क्या constant दोनों multiple होगा आप क्या करना ध्यान से देखते हैं क्यों क्यों तो बाहर रखोई से अब देखो x का integration क्या होता है x का integration होता है आपका x square upon 2 यहाँ पर x square का integration क्या होता है x upon 3 upon 3 यहाँ पर क्या जाएगा 1 by 4 और 1 by 2 यह हो गया आप क्या करना है यहां से देखे 1 by 2 constant बाहर लेंगे यहां से 1 by 3 constant बाहर लेंगे के को बाहर रखना के को कुछ नहीं करना है यहां जगा 1 by 2 बाहर यहां पर limit लगा दो पहले यह लगाओंगा तो 1 by 2 का square minus 1 by 4 का square यहां पर बड़ा ब्रेकट देता हूं में तब तो और यहां पर curly bracket देता हूं यह वाला फिर सेम काम यहां पर minus 1 by 3 को बाहर ले लूँगा फिर बड़ा ब्रेकट देता हूं में फिर यहां पर लिमिट तो 1 by 2 के 3-1 by 4 के परमें 3, यह हो गया अपका ये क accents. यह हो गया, देखे हैं, मैंने क्या किया है, यहाँ सो 1 by 2 को भाहर ले लिया हरे एक सी स्वेर इसको सी स्वेर का पहले, अपरं लिमिट रखा इसका का जाओ देखकर one by two का इस्वार का था one upon में two two जब four होता है minus four का स्वार sixteen होता है यह हो गया bracket आपका minus one by three बाहर रखो one तो सेम रहेगा two का क्यूब कितना two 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 four two eight होता है minus one तो सेम रहेगा four का क्यूब कितना था four four जब six four four जब six four चार चुब 16 चुब 64 ओके यह हो गया अब क्या करना है इन दोनों को पहले सिंप्लिफाइ करना है कि यह को तो बाहर रखता हमें वन बाइट वह इसी रखो क्रॉस मॉल्टिबले कि सिक्स्टीन देखो 16 यहां पर जाएगा 16 माइनस 4 अपन में 16 सिक्सिफोर आजएगा फिर माइनस वन बाइट री चौशट माइनस एट अपन में आठ चुक बतिस के दो और आठ छट अर्टालिस उन्चाश पच्छाश सिक्क्यावन 51 इतना हो गया पांसो बारा हो जाए अब क्या करना है और सिंप्लिफाइ करते हैं के इंटू यहां को ज देखें के कमें लिए हमारे पार जाटेश सिक्स है यहां पर लगता हूं सिक्स है तो वन बाइट टू यहां पर कहा है यह जाएक ट्वेल अपन में 64 ओके यहां पर मल्टिप्लाइका साइन ही डाहता है फिर माइनस वन बाइट त्री सिक्स्टी फोर आठ च्छा करतालेश सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर क्या जाएगा एक काम करते हैं एक स्टेप रूप यह रखो और यहां पर ट्वल रहने दो अब मैं करते हैं तो सिक्स से सब्सक्राइब मुल्टिप्लाइक तो यहां पर काटाएगा सिक्स अपॉन में टू इन्टू 12 अपॉन में 64 माइनस वन बाइट प्री इन्टू 56 अपॉन में 512 इन्टू 6 ओके इस दो च्छक बारा ओके और आठ इसको दो से फिर से काटता हू है तो दो तिया छे और इसको काटों में दो से ना तो 32 दूना 64 तो कितना रहा देखिए यह 3 यह 6 है 6 रिजा 18 अपॉन में 32 माइनस यहां पर कितना 56 है और कुछ है नहीं आ उपर 56 है अपॉन में 256 है यह हो गया है अब इनको solve करना है तभी यह और कटेगा और कटेगा देखिए यह हो जाएगा नव से नव दून अटरा अठार दूना उनएच दूना 16 दूना 32 हो गया इसो काटते हैं चार से काटो तो जाएगा चार एकंग में 4 चरचोग 16 चौदर चोग 56 अरते है 4 से 45 चार चौद्धार 24 हाँ जाएगा जाएगा देखिए चार एकंग 4 चार चौदर चोग चोथ चोग चोवव zwei हो आ रहा है फिर 2 से और कटेगा 2 से बंजा 32 दूना 64 तो कितना अध्यांस दिखिए यह 9 अपन में 16 आ रहा है माइनस 7 अपन में 32 आ रहा है अब इससे और कुछ सिंप्लिफार हो सकता है नहीं तो अब इसको का करेंगे सिंप्लिफा नहीं हो रहा है तो को रास मैंट्टिकेशन करिए यह द एग smoking करें तो गड़के अबयา करो अब द्लिफ तो ज़्यादा बढ़ क्या सब्सक्राब्स कर दो कि दुए है यहां पर इससरे मल्टिप्लान एफ इससे डिदाइफिव तो यहाँ पर आजाओ थोड़ा सीधर ले तो हां यहाँ पर आप क्या आजा देखिए नीचे का से में तो एक वार लिख लेंगे तो मैंने दिख लिया 32 उपर क्या जाएगा 18-7 तो 18 में 7 के कितना आता है यह है आपका फाइनल अंसर देख लिए इस तरीके से करना है हमने क्या किया सबसे पहला जो फंचन ले था वो पिरिया था तो इसको अलग दोनोंको क्या क्या है कि ऊपनू कर सते हैं कि सदस्क Lazism ौट with एक एक पयान वाड़ को स्कुर्स एक प varit हुर है सब्सक्राइब करें नहीं दो फसके कि उसको पॉंट संधीक अने यह बदूं करता हुए यह ला पर ले लता हूं तो हमारे यह ला पार्त है do करते हैं यह सकंद से एंथे बाकर कोरिकिंग सी में फीं स collecting लिमिट क्या दिया देख लेते हैं लिमिट यापका पी ओफ एकस्न लेस देन वन बाइटू से लेस्ट अने मतलो कहा तक पता निया बट इसी के लिए यहां पर रेंज देखे रहा है integration 0 to 1 by 2 इसका function क्या है के x minus x square यहाँ पर जागा dx ओके देखो यह यह न यह रख लिए function अब इसको क्या करना है simplify करना है तो हम लोग क्या करते है इसको बाहर लेके इसको एक के को integrate करते हैं तो के को हमने बाहर ले लिया ब्रेकेट integration of 0 to 1 x dx minus integration of 0 to 1 by 2 x square dx यहां से ब्रेकेट आपके करना दोनों को separate integrate करते हैं तो यहाँ पर कर जाएगा यह तो बाहर रहने वाला है यह हो जाएगा x square upon me to 0 to 1 by 2 minus x से पाउर में 3 upon में 3 यहाट हो जाएगा 0 to 1 by 2 और यह बड़ा ब्रेकेट देना दो क्यों क्यों कि हमारा constant है अब क्या करना यहां से 1 by 2 लेके limit लगा देना है ओके चलो ले ले लेते हैं तो बाहर को k ही रखते हैं यह curly bracket 1 by 2 को मैंने बाहर ले अब limit लगाते है देखें 1 by 2 को बाहर है पहला upper limit क्या है हमारा 1 by 2 तो 1 by 2 का क्या है square है 0 रखें तो 0 हो जाए तो इसको छोड़ देखें फिर माइनस माइनस यहाब कर दो कर दो को बाहर तो इसी रहेगा इसको solve करते है 1 का square तो 1 होता है 2 का square 4 minus 1 by 3 as it is into 1 का square 1 2 का 2 का cube 8 होता है तो जाएगा k देखो कितना होता है 4 तो जाएट हो जाएगा 1 up 1 में 8 minus 8 3 जाए 24 हो जाएगा 1 up 1 में 24 अब देखें इसको simplify करना है या तो आप क्या करो के का value रज़ दो के का value कितना है हमार पास के का value 6 से तरह देते हैं तो 6 1 by 8 minus 1 upon में 24 from 1 from equation 1 6 से multiply कर दो तो जाएगा 6 upon 8 minus 6 upon 24 कितना रहा है 3 by 4 minus 1 by 4 डिनोमेटर से में टेकवार ले रहेंगे उपर 4 3 minus 1 कितना होता है 3 minus 1 होता है 2 by 4 4 तो 2 1 जा 2 2 जा 4 कितना है आपका 1 by 2 यह आपका final answer या तो इसको चेह तो ऐसा देते हैं 0.5 ओके अगर 1 by 2 आपका चलो यहां पर जगाना यहां को हो जाएगा यह 1 by 2 दिया तो ठेक है और तो 0.5 आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं ओके यह है आपका final answer या तो आपका question number 4 के second का second वाला पार पहले वाले पार्ट को हमने a suppose को उसको previous में किये थे और यहां पर हमने क्या किया है इसको b suppose किया देख लिजिए यहां पर b लिखाओ इसको simplify किया है same वही pattern पकड़के रखना कुछ भी changes नहीं करना ओके तो यहां पर आपको question number 4 होता है पूरा solve हो गया है आप उसको चिस स्क्रीम शर्ट लेज़े प्रिवरते हैं next question क्यों हो आप दोस्तों आप solve करते हैं that is question number 5 देखे question number 5 क्या बोलता है let x be the amount of time for which a work is taken out of library by randomly selected student and suppose x has a pdf मताब बोलके दिया है 0.5 x 4 0 से लेके कहा था 0 से greater than है x और 2 से less than है और otherwise 0 है यह है तो हमको find करना पहला p of x क्या है 1 से less than है फिर दूसरा find क्या क्या है 0.5 से greater है 1.5 से less than है तूसरा find करना 1.5 से क्या है greater than ओके तो चलो start करते है यहां को सबसे पहला कम फंशन के हमारा f of x is equal to 0.5 अच्छा 0.5 को देखिए आप 1 को 2 से डिवाइड गारों कितना आता है 0.5 तो क्या मैं 0.5 को 1 by 2 लिख सकता हूं तो लिख देते हम लोग कि आपको को function फट्स हो जाता है यह मैंने इसलिए लिख ताकि आपको जो आ गया है solve करने में आपको जो कोश्चन को solve करने बहुत और होने वाला है point से दूर रहेगा आप अगरारास point कभी mistakes हो जाता है इसमें कंग अपको वाला नभीrant तो दिखते हैं क्या करते है यह हूग गया है ऑपको बोल तरफ को sitä है करो क्या कर सकते हैं पहला यहां को क्या बोला है यह वालご ऑगा य 화ए क्पराफ करने के लिए लंप हमारा P of X क्या है? less than equal to 1, okay? तो integration of 1 से highest कितना जाएगा? 1 जाएगा? less than कहां तक जाएगा? less than अपना कहां जाएगा? 0 तक जाएगा. क्यों, देखे हमारा X का value यहाँ पर दिया है? कि 0 से greater है और equal है, और 2 से less than 2 के equal है, तो highest में highest कहां तक जाएगा? पूते जाएगा और लोविश में लोविश कहा तक रहेगा जीरो तक रहेगा तो इसका जो लिमिट होज़ा जीरो से लिखे वन तफ होगा यहां पूज़एगा आपका f of x dx तो अब इसको क्या करते हैं सॉल करते तो लिखते इंटेग्रेशन 0 to 1 f of x का वैल्यू क्या है xy2 यहां पूज़ागा dx तो मैं इसको थोड़ा सिदर लेता हूं देखे एज उक्वाल टू कॉंस्ट्ट बाहर आगा है इंटेग्रेशन x dx ओके 0 to 1 यह हो गया है अब हुन लोग क्या करते हैं इसको इंटेग्रेट कर देते हैं तो कहाएगा देखे 1 by 2 x का इंटेग्रेशन करता है x square आप 1 में 2 यहां पर कहाएगा 0 to 1 तो रखिए 1 by 2 तो एजड़ी रहेगा यहां पर रखेंगा 1 फिर कहाएगा तो जो जाएगा 1 अपॉन में 2 ओके क्या रहेगा 1 अपॉन में 2 तो कितना अ पहले का इंटेग्रेट करेंगे हम लोग तो जाएगा 1 by 4 तो पहले का अंसर आगा देख लीजे कितना इसली खतम हो गया पहले का अंसर कितना है आपको 1 by 4 हमने क्या किया है जो भी बहुत है 0.5 इंटो एक्स दिया है तो 0.5 तो मतलब कहाता है 1 up 1 में 2 होता है तो हमने इसक इसको क्या करेंगे integrate क्रेंगे तो देखे 2 क्या है constant है तो 1 by 2 को क्या हम लोग ने बहार ले लिए फिर x क्या क्या है इंट्रेट क्या है यह मिंस कि यह पावर में 2 हो गा अप 1 में 2 देखे 1 है ना तो 1 रखेंग है तो same ही आएगा 1 upon 2 जेरो खे तो 0 हो जाएगा तो 1 upon 2 यहां देखिए 0.5 है यहां पर 1.5 यह लिमिट दिया है ओके तो रखो इंटेग्रेशन 0 to 5 to 1.5 f of x का विल्यों हमारे पस क्या आए तो लोग दर लिख देखना f of x dx is equal to integration 0 to 5 to 1 to 5 ओके यहां पर क्या जाएगा x appointment to dx तो 1 by 2 constant बहर आजाएगा तो 1 by 2 बहर आगया integration 0 to 5 1.5 x dx ओके तो 1 by 2 तो ऐसी रहने वाला है इसमें कुछ भी changes नहीं होगा आप क्या करते इसको integrate करते क्या जाएगा x square appointment 2 और limit क्या जाएगा 0.5 से लेके 1.5 अब देखिए यहां तो 1 by 2 वापस से constant बहर ले ले लेंगे तो जाएगा 1 by 2 into 1 by 2 यहां पर रख देजिए यहां अपर लिमिट क्या है 1.5 का square minus 0.5 का square यह हो गया पहला upper limit रखा फिर lower limit रखा तो यहां पर जाएगा 1 by 4 फिर ब्रेकर में आजा 1 by 4 हो गया अब देखिए 15 का square कितना होता है 225 होता है minus 5 का square 25 अब देखिए एक है न तो 2 क बाद लगाते हैं क्यों क्योंकि हम दो उसी चीच का देखिए 15 into 15 कर रहे है तो एक दो दो जीट का बाद पॉइंट लगाएंगे यहां पर 0.5 into 0.5 कर रहे हैं तो यहां पर भी दो जीट को बाद लाएंगे ओके यहां रखना है ओके यह हो गया अब इस में से उसको minus 5 minus 5 का 0, 2 minus 2 का 0, यहां पर बच्छे का 2 तो यहां पर कितना है यहां पर आगया यहां पर आगया that is आपका into 2 तो 2 अंजा 2 तो कितना है आपका 1 by 2 और इसको चीचे तो इससे लिख सकते है 0.5 यह आपका फाइनल अंता कर देखिए इस सकेंड वाले का भी आ गया है आगे ना सकंड वाले का देख लिख लिए 1 by 2 लिखे है तो 0.5 इसको भी चीचे तो अब इसको अगर पॉइंट में करना है तो 1 है ना तो 4 तूजा 0.25 आएगा यह जा 0.25 अगर इसको लिखना है तो इसससे 0.25 भी लिख सकते है अधरवास को यहीं पर छोड़ हो क्यूंकि जो एक्स का वेल्यू है 1.5 से ग्रेटर है तो 1.5 से ग्रेटर कहा तक जाएगा देख लिखनी है यहाँ उपर दिया है कहा तक जाएगा 2 तक जाएगा तो लिमिट ला जाते हैं इंटेग्रेशन 1.5 to 2 f of x dx is equal to integration 1.5 to 2 f of x का वेल्यू का है x y 2 यहाँ पर जागा dx तो 1 by 2 को constant बाहर ले लेते हैं integration 1.5 to x dx यहाँ पर कर जागा 1 by 2 इसको integrate करते हैं तो x के power में 2 upon में 2 यहाँ पर जागा 1.5 से लेके 2 कर तो 1 by 2 अगें constant ले लेते हैं 2 upon 2 into 1 upon में 2 अब लिमिट लगा दो अपर लिमिट 2 का स्कार माइनस लोवर लिमिट 1.5 का स्कार तो 1 upon 2 तो जा 4 तो 2 का स्कार 4 माइनस इसका कितना था है 225 होता है ओके और दो तो बात पॉइंट लगा दिया अब इसमें से इसको माइनस करते हैं तो देखिए 4.00 और 2.25 क्योंकि देखिए इधर पॉइंट आथ उस नंबर में यहाँ कर रहे हैं वहाँ तो 0 ले लेगे अब क्या करते हैं इसमें 1.75 तो यहाँ पर लिखिए 1 by 4 into 1.75 तो इसको इसा दिख सकते हैं देखिए यहाँ पर है पॉइंट को हटाने लिका काना पड़ता है जितने नंबर के बाद पॉइंटे उतने ही डिजिट के आगा तो उतने ही 0 के आगा नीचे बश जाए देखिए 1,2 तो डिजिट के अब पांच तिया पंदरा पांच पच्चे पच्चीश अब पांच है ना बीस पच्चे सो बीस आ रहा है फिर से करते हैं पांच सत्य पैतिस पांचोक बीस तो कितना रहा है 1 by 4 into 7 upon 4 तो जा रहा है 7 upon 4 जा 16 कितना रहा आपका असर 7 upon 16 यह आपका final answer है यहाँ पर थोड़ आ इसको डिवाइड करते हैं तो यह इस तरीके से करना है कुछ भी हाड नहीं है अगर आपने जो definite integration उसको किया है तो यह आपके बहुत चिलर है अगर आपने उसको नहीं किये तो प्लीस जाएए वहाँ पर वीडियो को अच्छे से वाच्छ किए तो आपको यह अच्छे से स आपको अब सॉल करते हैं that is question number 6 देखे question 6 से होता है suppose that x is the waiting time in a minute for a bus and its pdf is given देखो pdf दिया है f of x equal to 1 by 5 for x से देखो 0 से greater x और 5 से क्या है less than जीरो से greater than equal to है 5 से less than equal to है otherwise क्या है 0 है फिर बोल रहा है find the probability of waiting time is between 1 and 3 waiting time is between कहा है 1 to 3 और दूसरा है more than 4 okay more than क्या है 4 तो बस यह सेम चीज जीसा हमनों बाखें probability find करते है देखे p का मतलब भी probability होता है जो हमनों लिग किया रहा थे ना p of x less than greater than जो भी something लेता था वह प्रोबैबिटी यह भी probability है same चीज फाइंड करना है तो देखिए सबसे पहला काम क्या करना आपको function लिख लेना function हमारा क्या जाएगा 1 by 5 यह हो गया है और यह pdf है तो यह given a भी हमने लिख दिया है अब क्या करना है इसको solve करते पहला पोश्चन किसके लिए waiting time between one to three तो देखिए waiting time one to three है ओके तो हम लोग इससे लिख सकते ना जो हमारा एक से है one से greater than है और three से क्या है less than है क्यूंकि between बोला है मतलब दोनों के बीच में मिन्स क्या है one से greater और three से less than है यह इसका में क्या क्या है इसको इस form में लिख लिया है probability of अब इसको क्या करना है solve करना तो लिखिए integration one to three f of x dx is equal to integration one to three f of x का value कितना है one by five dx one by five constant है बहार आ जगा तो जगा one by five integration one to three यहां पर रचेगा one dx one का integration कितना होता है that is x होता है तो one by five यहां पर जगा x one से three तो जगा one by five यहां पर रखेंगे पहले three minus one तो three में से one का कितना तो आता है तो यहां पो जाएगा आपका one by five into two यानिकी two by five यह आपका पहला अंसर आ गया है पहले का probability आपका अंसर आ गया है कितना है two by five कितना है तो आता है अप वहन में one by five अब सेम आजे इस second वाले के लिए second हमको क्या बोला ध्यांस देखे waiting time is more than four मतलब क्या रहा है four से start हो रहा है वह एक्स क्या है four से ज्यादा है अब four से ज्यादा कहा तक जा सकता है देखे हमको limit देके रखा है four से ज्यादा maximum तो maximum काट जाएगा five तक जाएगा minimum zero तक इस अगर minimum बोला तो तो हमने zero लेते हैं और maximum बोला होता तो हमने five लेंगे ओके यहां पर maximum बोला तो यहां पर कर जाएगा five यह हमारा हो गया probability हमको यह find करना है तो लिखिए integration four to five f of x dx is equal to integration four to five यहां पो जाएगा one by five dx बाहर ले लेंगे integration one dx यहां पो four to five तो one by five तो one का integration क्या होता है एक्स होता है यहां पो जाएगा four to five ओके तो क्याएगा limit रखे तो हो जाएगा one by five into देख लिजे यहां पर दोनों question एक ही बार में हो गया कुछ भी hard नहीं है बस क्या करना है आपको सिर्फ लिमिट पहचान आना चाहिए आपको function यहां पर दीदेगा बस आपको limit पहचान बोला, maximum बोले तो यहां पर चेप्ट जो आपको question में दिया है maximum यहां तर जा सकते है minimum यह आपको ध्यान रखना इसमें आप गड़वड़ी यह नहीं कर सकते question maximum बोला है minimum बोलो ध्यान देना अगर जो आपने limit रॉंग लिया तो आपका अंसर रॉंग आएगा लिमिट सही लिया तो आपका अंसर सही आएगा तो यह इस तरीके से करना यहां पर आपको question number six solve हो गया है आप इस कर्षिय से question number seven क्या बोलता है function f of x is pdf with random variable of x ओके और function क्या दिया f of x is equal to k into 4 minus x square 4 minus 2 से greater than x का value और 2 से less than equal to मतलब क्या है सबसे छोटी value उसकी क्या होगी minus 2 और सबसे बड़ी क्या होगी 2 और बाकी सब इसके बीच में रहेंगे और otherwise क्या जिरो दिया है उसमको find करना probability of x क्या है greater than 0 है फिर दूसरा है probability of minus 1 से x greater है 1 से less than है उनके बीच में find करना है फिर थाड़ है probability of minus 0.5 से बड़ा है x और x से और x बड़ा है 0.5 से तो इस तरीके से हमको करना है तो चले श्टार्ट करते हैं देखिए question number जो 7 है क्या है तो सबसे पहला हमको बताना पड़ेगा जो function है function आपका f of x क्या दिया है k4 minus x square है और f of x is क्या है pdf given है तो क्या है इंटेग्रेशन लिमिट क्या दिया है minus 2 से 2 तक minus 2 से 2 तक f of x dx is equal to कितना होगा आपका one होगा ओके और सबसे पहले हमको क्या find करना पड़ेगा k k find करने के बाद ही हमनों यह सब find कर सकते अधर बाइस नहीं क्यों क्यूंकि हर एक function में हमको k का value रखना पड़ेगा करते हैं पहले k find करते हैं यहां भी क्या जाएगा ले लेते हैं integration minus 2 से 2 f of x का value क्या दिया है that is k 4 minus x square यहां पो जाएगा is equal to पहले आप रखेंगे dx is equal to y तो k constant बाहर ले लेंगे करते हैं अब इसको और इसको दोनों क्या करता है मैं अलग अलग इंटेग्रेट करता हूँ ताकि confusion ही नहीं हो तो जाएगा इंटेग्रेशन में 3 और इसका भी limit का माइनस 2 से 2 यह हो गया अब क्या करते हैं limit रख दते हैं तो किये तो बाहर रहने वाला है तो जाएगा यहां पर पहले 2 रखो तो फो टू जा यह हो जाएगा ओके तो एड के पार में 3 फिर फिर फॉर्मिले का माइनस हा तो जाएगा माइनस एट भाइ थी यह बड़ा ब्रेक्ट लगा जाता हूं और यहां पर कर लिए यह हो गया अब क्या करना है बैक्क्रेट ऑपन करते हैं तो क्या जाएगा देखे यह माइनस हो जाएगा देखा एड प्लस एड इसके अप्रों में 3 इसके अप्वर्ण में 3 WORстановativa कला है इन दोनों को पर ब्रेक्ट सॉल्ल करते हैं तो चलो सॉल करते हैं तो चलो ले हाएक और सब क्यूंतव mia रेखे आना है सब और is equal to y निचे क्या constant है तो हम उसको एक वाय दिख लेंगे दिनों मेंटर और दोनों को add कर देंगे आप क्या है यहाँ पर cross multiplication कीजिए तो section 3 जा 48 minus 16 upon में 3 is equal to 1 तो k into 48 में से section कितना था 32 upon में 3 is equal to 1 यहाँ पर तो multiply का sign रहेगा ना क्यों क्या multiply okay देखे आप जोड सकते हैं देखे 8 में से 6 गया तो 2 आ गया 4 में 7 गया तो 3 आ गया अब देखे जाए इधर इन पी दर तो division में तो जगर k is equal to 2 उपर का नीचे जगना यहाँ थी अपन में 32 यह आपका final answer है किसका k का और इस और मैं बता दो जो आपके टेस्ट उत में दिया है k का value वह mistake दिया है तो उसको follow नहीं करना आपको इसको follow करना है क्योंकि हमने proper एके step अच्छे से किया है जो value दिया उसके सब स हमारा के का value तो आगया है अब चलते हैं फर्स्ट वाले की ओर तो हमको first में क्या बोला है first में बोला है P क्या है P of X क्या है greater than 0 है P of X greater than 0 का मतलब क्या होता है कि आपका क्या है 0 से greater कहांता जाएगा ध्यान से greater than 2 तब जाएगा पी मतलब क्या तब probability of X find का नम को 0 से greater है तो लेड़े इंटीग्रेशन 0 to greater कहां था या 2 तक f of X dx is equal to क्या जाएगा इंटीग्रेशन 0 to 2 k 4 minus x square या पो जाएगा ध्या है यह हो गया है अब क्या करना है इसको इंटीग्रेट करना है तो k constant बाहर ले लेंगे k बाहर आगा करना है क्योंकि अगर जो separate नहीं करते तो आपको तकलीफ हो जाएगा लेकिन यहां पर 0 है तो कर देते तो इसको इंटीग्रेट करना है तो 4 minus x square हो जाएगा यहां पर bracket हो जाएगा यहां पर dx हो जाएगा तो k को तो बाहर रखेंगे यहां पर 0 to 2 है ना तो 4 का integration क्या होता ह है डाइड़ आपका होता 4x minus x से क्या होता है x square हो जाएगा 1 से पौर 3 अपन में 3 limit क्या आपका 0 to 2 अब limit लगा देते हैं यहां पर k है bracket में 4 into क्या है यहां पर 2 है ना 4 into 2 यानि फिर minus 2 के power में 3 upon में 3 अगर 0 रखेंगे तो सब 0 हो जाएगा इसके लिए 0 नहीं रखेंगे यहां पर जाएगा आपका के 4 तूजा 8 माइनास 2 तूजा 4 तूजा 8 अपन में 3 अब क्या करना है cross multiplication कर लेते हैं तो के 83 का 24 यानि 24 माइनास 8 अपन में 3 तो के का value क्या है हमारे पास के का value इसको equation वहन देते हैं that is 3 by 32 तो 3 by 32 इंटू 24 में सेट गया तो section आएगा अपन में 3 ओके आपका किसका फॉर्स्ट वाले का अंसर है पी और जो एक से greater than 0 है तो यह उसका answer है देखिए सबसे पहले हमने क्या किया है हमने find किया है के okay के को find करने वाद हमने क्या किया है इसमें limit लगाना है यह first वाले का सकेंड क्या बोला है probability of minus 1 से greater x और 1 से less than फिले लेते हैं सकेंड सकेंड सॉल करने हमारा के का वैल्यू क्या था के का वैल्यू आया था 3 by 32 इसको लिख रहे है कि हमनों इसको use करने वाले है इसमें first क्या है हमारा पी ओफ माइनस 1 से greater than x और 1 से क्या है less than is तो integration क्या हो जाएगा minus 1 से 1 f of x का value क्या है यहाँ पर आजएगा f of x dx is equal to integration minus 1 से 1 यहाँ पर जाए k 4 minus x square यहाँ पर d x आद इसको simplify करते देखिए k constant बाहर ले लेते इंटिक्रेशन-1 टे 1 तक फिर हम लुगा करते हैं फोर को पहला करते हैं इंटिक्रेशन यह मैं bracket लेता है पहला हम लुग क्या करेंगा 4 को इंटिक्रेट करेंगे ओके यहाँ पर आपके यह हो गया हाँ 4 को इंटेगेट करें तो 4X होजाएगा minus 4DX आप यहाँ पे लेते इसको integration minus 1 से 1 X square यहाँ पे DX बड़ा सा bracket आप के ज़ाएगा किये तो constant बाहर ही रहने वाला है इसको integrate करें कितना हैगा यहाँ पे होजाएगा आपका यहाँ पे 1 से अंबर हो रहे यहाँ पोजाएगा आपका 4X limit लगा देजिए minus 1 से 1 minus यहाँ पोजाएगा X का power में 3 upon में 3 इसका limit लगा जाएगा minus 1 to 1 यह हो गया है अब क्या करना है limit लगा जते हैं कि यह को तो बाहर ही रखो तो जाएगा 4 into 1 minus 4 into minus 1 हो जाएगा यहाँ यहाँ पर minus लगाते हैं यह वला minus है फिर यहाँ पर same यह पर आपका पहले 1 रखो हो है तो 1 by 3 हो जाएगा फिर minus है formula का फिर यहाँ पर हो जाएगा minus 1 by 3 ओके यहाँ पर 4 हो जो 4 रहें दिए तो ना direct यह हो गया हमने क्या क्या limit लगा दिया है अब इसको क्या करना है सिंब्लिफाइ करते हैं कि देखते हैं कि तो बाहरी रखो आप अंधर क्या लगा लिए यह हो गया अब अब इसको simplify करते हैं पहले तो k44 कितना जाएगा 8 हो जाएगा माइनस यहां पर क्या करते हैं तो एक टेम डिख लेंगे 1 और 1 कितना जाएगा 2 हो जाएगा अब इसको क्या करते हैं करते हैं क करते हैं के टो 24 एहाप कुछी तो 1 चाएग 2 अकोन में 3 आप क्या करते हैं क्या करता हूं कितना इस टो एकरेशन इम मर नेके रखहे थे 3 by 32, 3 by 32, into 24 में से 2 का तो 22 अपोन में 3, okay, 22 अपोन में 3, तो 33 cancel, फिर क्या होता है यहाँ पर, एक ची और cancel होगा, 2 11 जा, और 6 जा 32, okay, तो यहाँ पर आपका क्या जाएगा, यहाँ पर आजाएगा आपका 11 by 16, यह आपका अंसर है किसका second वाले का, यह किसका अंसर है, second वाले, okay, तो इस तरीके से करना है, यहाँ पर आपका question number 7 का second वाला part क्या हो गया है, stall हो गया है, आप इसकर चेसे screenshot लिए, फिवर्टे है next question क्यों, है दोस्तों, अब देखते हैं, question number 7 का third, इसके पहले वाले हम question number 7 का second लिखा था, लेकिन by measure भी one लिए तो अब उसको correct कर लें, okay, question number 7 का third क्या होता है, P of minus 0.5 से क्या है, greater x, और दूसरा क्या है, 0.5 से भी greater x, okay, तो हमको इसको करकरना solve करना है, तो देखिए यहां पर और दिया है, और का मतलब था प्लस, इसको देखिए दो तरीके से मैं आपको बताऊंगा, एक जो आपको टेश्मिंग दिया है, और एक मैं जो मेरा method थो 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 short में है, देखिए, पहला जो method 1 है, m1, क्या करना ध्यान से देखिए, जो दिया है, integration of कहां से start हो रहा है, minus 0.5 से बढ़ हो, तो ज्यादा जाए रहा है, तो ज्यादा कहांते जाएगा, minus में जाते जाए रहेगा, तो यहां तक सबसे का, minus 2 से लेकर कहांते जाएगा, minus 0.5 तक f of x dx, फिर प्लस कहसा है, फिर integration, फिर दूसरा कहा है, 0.5 से कहाता जा रहा है, that is 2, f of x dx, यह है एक तो तरीका, यह आपका test 2 का method है, method 1 हो गया, अब यह मैं आपको method 2 बदाता हूँ, हमने सिखा है, कि जो pass होता ह है, plus failure, plus success is equal to कितना होता था, 1 होता था, तो q is equal to क्या होता था, 1 minus pass, यह होता था था, तो इसको मैं इस form में लिख सकता हूँ, अब pass में कहां से दिया है, देखे, यहां से start हो रहा है, यहां पर खतम हो रहा है, means, इसको इससे लिख सकते है, 1 minus integration, minus 0.5 से लेकर 0.5, f of x dx, यह दो मेथड है, आप दोनों में से कोई भी उस कर सकते हैं, ओके, और मुझे जहां तक लगता है, मैं खुद किया हूँ, तो मुझे यह बहुत अच्छा लगा, easy है, और कम समय में आपको आजागान सा, थोड़ा सा लेंदी है, और calculation भर भर के है, ओके, तो मैं यह मेथड नही इसका मतलब कहाता है, इसके इस उकल टुम होता है, आपका, 1 माइनस, इंटेगरेशन ओफ माइनस 0.5, 0.5 साथ, f of x, dx, ओके, यह हो गया है, इसके इस उकल टुम यह होता है, अब देखे, 0.5 का मतलब इतना तो हाफ होता है, अब हाफ ही लिखे तो बेटा दे, क्योंकि इसके इंटेगरेशन, माइनस, 1 by 2 से लेके, 1 by 2 तक, f of x का value क्या है, हमार पास, यहाँ पे है आपका, k, 4 minus x square, यहाँ पुझा का, dx, ओके, यह हो गया है, अब दोनों में धड़ा, इसको भी मैं रहें देता हूं, आप चिए तो इसको से बाद में घर पे चेक कर सकते, ओके दोनों से अंसर सेमी आने वादा है, यह हो गया, अब इसको क्या करना, जैसे आप बाकी कोशिन करते हैं, यहाँ पे जो में काम साम को लिमीट बनाना था, ओके, लिमीट बनाना था, तो लिमीट मैंने इस तरीके से बनाया है, कि आपको आख को क्या लगे, easy लगे, देखे, तो आप यहाँ पर लिखे, one minus is equal to, one minus से करते हैं आप वहाँ, और यहाँ तो आप इस तरीके से कर सकते हो, यहाँ पर विरको function, यहाँ पर विरको function, ओके, इसको ऐसा form इसको भी करता हो, ना, minus two से लिखे आगा, minus one by two, f of x, dx plus, यहाँ पर one by two से, two f of x, dx, तो यहाँ पर इसक करते हैं, तो आपको answer नहीं जाएगा, otherwise इसको, तो यह easy skill में इसको बचर हो, ओके, तो यह हो गया, अब क्या करना है, k constant बाहर ले लेंगे, तो हो जाएगा, one minus k, अब दोनों को integrate भी करता हूं, separately, तो बड़ा सब रेकेट, integration minus one by two से लेके, one by two, four, dx minus integration minus one by two से लेके, one by two, x square, dx, ओके, यह हो गया, दोनों को separately integrate, ओके, यह one को ऐसी लेकर चलो रहा हूं, कुछ नहीं करना है, minus k, आप क्या करना है, आपको, इसको integrate कर देके आएगा, यहाँ पो जाएगा, four x, limit क्या आएगा, आपका, minus one by two से लेके, one by two तक, फिर minus, यहाँ पर कर जाएगा, x के पावर मे कुछ लोग कर देते हैं, one minus, यहाँ से four को बाहर लेता हूं, यहाँ से three को बाहर लेता हूं, ओके, यहाँ पर रहेगा, अब यहाँ पर upper limit रखता हूं, तो क्या हो जाएगा, k को बाहर रखूँ, k को ऐसा bracket लाकर रखो, कर ले, ओके, यहाँ से देखो, four को मैंने बाहर ले ले, अब अपर लिमेंट लगाते हैं, तो कितना था है, one by two, फिर minus formula का और यह minus minus का जाएगा, plus, फिर यहाँ बाहर ले लिया, यहाँ पर one by two रखा, फिर formula का minus, और यह minus हो लिये, फिर हम minus यहाँ का, फिर यहाँ पर इसे one by three को बाहर ले लिया, bracket में, यहाँ पर पहले कहा रखे है, one by two, one by two के पावर में कितना हो जाएगा, that is, three हो जाएगा, minus, minus, one by two के पावर में कितना हो जाएगा, three हो जाएगा, ओके, यहाँ पर curly bracket, हमने क्या क्या है, यहाँ पर lower limit 1 by 3 को मैंने बाहर ले ले ओके यह हो गया है इसको मैं रफ करदा हूँ इसके screen शोड़ ले लो आप इसको मैं रफ कर दे रहा हूँ आप इसको बाद में घर पे आराम से solve करके देख सकते हैं तो यहाँ पर क्या जाएगा देखिए 1 minus is equal to 1 minus k पर यहाँ पर curly bracket तो देखिए यहाँ पर बाहर 4 रहेगा उपर और नीचे क्या जाएगा ध्यान से कि दोनों 2 same है तो 2 को 1 time लेखेंगे उपर क्या जाएगा 1 और 1 2 हो जाएगा यह हो गया minus 1 by 3 bracket देखिए यह क्या जाएगा आपका 1 रहेगा और 2 का q कितना होता है 8 होता है यह minus minus plus यह भी हो जाएगा 1 by 8 ओके यह हो गया फिर यहाँ पर 1 minus k यह हो जाएगा 2 to cancel सिर्वच्चे यहाँ पर 4 minus 1 by 3 ओके minus 1 by 3 यह क्या जाएगा 8 सेम है तो 8 को 1 टैम लिखेंगे और 1 वर 2 हो जाएगा हो जाएगा यहाँ पर लिखे 1 minus k यहाँ पर 4 minus 2 for the 8 ओके यहाँ पर कहा रहा है 2 for the 8 तो 4 3 जा 12 1 by 12 हो गया ओके यहाँ पर हो जाएगा 1 minus k into 1 by 12 4 for 12 चोग 48 minus 1 upon में 12 ओके तो जाएगा 1 minus k का value क्या है हमार पास that is 3 by 32 तो लिखें 3 by 32 into 48 में एक यह कितना तर 47 upon में 12 यहाँ पर लिखें है k is equal to कितना है 3 by 32 तो from 1 से ओके अब क्या करते हैं देखे 3 4 जा क्यों होता है और कुछ करता है नहीं तो कितना होगा है यहाँ पर 1 minus उपर 47 as it is रहेगा निचे दीखे 32 into 4 कीजिए ओके तो 4 दूना 8 चारतिया 12 अब इसका करते हैं cross multiplication यह हो जाएगा यहाँ पर 128 minus 47 अपोन में यहाँ पर हो जाएगा 128 अब क्या करना है यहाँ पर 128 में से 47 हो क्या करना माइनस करना है यहाँ आ रहा है यहां रहा आपका 81 अपने 128 अब क्या करना यही आपका फाइनल अंसर है अगर जो आपको यहीं पर छोड़ दे तो जो इसको 81 अपन में 128 है तो 128 से 81 को डिवाइड करता हूँ तो 0.63 कुछ आएगा वेल्यू अधर बस आप छोड़ दें तो भी आपका अंसर है क्यूंकि हमने सभी कोशन में यहीं तक छोड़ा आगे गए नहीं है देखिए यह कटेगा यह 3 से जाएगा लेकिन 3 से सब्सक्राइब करता है और आपको वीडियो अच्छी लगते है तो प्लीज आप दोस्तों में शेयर कीजिए तक उनको विशेश का वेनिफिट होना चाहिए तो थेंक्यूंकि गया क्या दोस्तों टोस्तों में वीफैपल Mount